हेलो स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं दूसरा टॉपिक लेकर कोई आऊँगा और थोड़ा ओवरव्यू ज़्यादा दूंगा। तो आज नया टॉपिक क्या है? कॉमन है लेकिन डिफरेंट काइंड ऑफ, मज़ा आ जाएगा आप लोगों को। देखिए बायोलॉजी में नेक्स्ट टॉपिक मैं लिया हूँ सेल। मैंने कहा था कॉमन है, मैंने बोला था कॉमन है, लेकिन मज़ा नहीं आया तो तब की बात है। समझ लीजिए, सेल देखिएगा, सेल का कॉम्बिनेशन जब आप करेंगे तो टिश्यू, तो टिश्यू, और टिश्यू का जब कॉम्बिनेशन करेंगे तो टिश्यू सिस्टम, टिश्यू सिस्टम का जब आप कॉम्बिनेशन करेंगे तो उसे आप बोलेंगे ऑर्गन।
ये रिकॉर्डिंग जब भी होगी ये सब
ऑर्गन जब आपस में मिलेगा तो आप उसे कहेंगे ऑर्गन सिस्टम। ऑर्गन सिस्टम जब आपस में मिलेंगे तो बनेगा ऑर्गेनिज्म। ये मैं नाइन्थ क्लास से पढ़ता आया हूं, I hope आप भी। तो देखें ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं। अच्छा, ऑर्गेनिज्म मतलब जैसे कि मैं और आप ऑर्गेनिज्म हैं, तो ऑर्गेनिज्म का क्या मतलब है? हमेशा आपने देखा है कि ये एरो ऊपर की तरफ चलता है, नीचे की तरफ कभी नहीं आता। हम लोग कहते हैं कि जो सेल है, हम लोग कहते हैं कि जो सेल है वो ऑर्गेनिज्म के रिस्पेक्ट में, ऑर्गेनिज्म के रिस्पेक्ट में क्या हो जाती है? यूनिट ऑफ हो जाती है। यूनिट ऑफ का मतलब समझ लीजिए वन। वन का मतलब क्या होगा? मैं बोलूं आपको यूनिट का मतलब वन होता है अपने आप में कोई कंप्लीट वन। तो मैं कहूं कि two multiply one equals to कितना? Two. Three multiply one equals to कितना? थ्री। तो वन आप देख रहे हैं, वन अपने आप में क्या है? यूनिट है। तो जिसके साथ मल्टीप्लाई करोगे वही से आ जाएगा। तो मैं कहूं एक जैसा सेल आप जब मिलता है तो टिश्यू बनता है। टिश्यू भी अपने आप को टुकड़ों के रूप में, पेयर के रूप में सिस्टम बनाएगा। अभी सिस्टम पेयर के रूप में ऑर्गन बनाएगा, अब ऑर्गन पेयर के रूप में सिस्टम बना देगा और फिर उसके बाद ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। बस में आ गया। अब देखिए हम लोग देखते हैं कि जो यूनिट ऑफ है, मींस यूनिट ऑफ ऑर्गेनिज्म है, उसके कुछ क्वालिटीज हैं। जैसे आप देखेंगे कि ये स्ट्रक्चरल है, मतलब इसकी पर्टिकुलर कोई स्ट्रक्चर होगी, जैसे मेरी और आपकी स्ट्रक्चर है वैसा ही ये फंक्शनल भी है। ये कैसी फंक्शनल भी है, मतलब कोई वर्क भी करेगी। एक और चीज ऐड करेंगे, ये जेनेटिकली भी होती है। जेनेटिकली का मतलब, जेनेटिकल का मतलब जिसके पास न्यूक्लिक एसिड होगा, जिसके पास क्या होगा? न्यूक्लिक एसिड होगा। अब न्यूक्लिक एसिड का मतलब क्या हो गया? न्यूक्लिक एसिड का मतलब डी एन ए। आप इसे ऐसे मोल्ड कर देंगे, वैसा बोलते हैं इसको आर एन ए आल्सो। लेकिन याद रखें कि डी एन ए पर ही आपको टिक लगाना है, आर एन ए पर टिक कब नहीं लगाना है? जब आप न्यूक्लिक एसिड या फिर आप जेनेटिक मटेरियल की बात कर रहे हैं। बस में आ गया। तो ये आप देखें कि ये क्या हो गया? सेल हो गया। एक और बात को समझें, मैंने आपसे कहा कि जो स्टडी ऑफ सेल है। सेल की जो स्टडी है उसे आप क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी। क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी। इससे क्या पता चला कि साइटो वर्ड अगर कहीं भी आया तो मेरे दिमाग में सेल आना चाहिए। ठीक, अब इसका इन्वेंशन कौन किए? किसका इन्वेंशन? सेल का इन्वेंशन कौन किए? रॉबर्ट रॉबर्ट हुक किया। कौन किया? Robert Hooke. ठीक उसी तरीके से अगर मैं टिश्यू की बात करूंगा तो टिश्यू का study, the study of tissue is called histology. Histology. तो आप याद रखें, जब भी आप हिस्टो की बात करेंगे, हिस्ट की बात करेंगे, तो आप टिश्यू की ही बात कर रहे होंगे। इसका इन्वेंशन, अच्छो अच्छो की इसकी इन्वेंशन नहीं पता, बुक में मेंशन नहीं है, आपको पीला पन्ने का किताब पढ़ना पड़ेगा। पीला पन्ना समझते हैं, पुराना किताब पढ़ना पड़ेगा। तो इन्वेंशन क्या, इन्वेंशन किसने किया? मेयर साहब ने किया। ये तो बहुत आसान नाम है, आपको याद भी रहेगा। तो मेयर साहब ने किया। तो ये नॉर्मल सी एक इंफॉर्मेशन किसके बारे में है? सेल के बारे में है। अभी आगे देखेंगे, मैंने कहा कि study of tissue is called histology. तो आप याद रखें, कहीं भी अगर आप देखेंगे, जब पढ़ें तो कहीं भी हिस्ट नाम से वर्ड आता है। एक्चुअल में हम लोग देखते नहीं है, जैसे लीवर की बात करूं मैं, तो लीवर में सेल होता है, उसे बोलते हैं हेपाटिक सेल, है हेपाटिक सेल। तो हेपाटिक वर्ड कहीं भी आता है तो लीवर से कॉम्बिनेशन उसका हो जाता है। आप इस चीज को समझेंगे। अब देखिएगा यहां पर दो तीन पॉइंट्स देखेंगे। जैसे मैं कहूं कि world wise world wise smallest world wise smallest cell कौन सी है? World wise smallest cell is called myco mycoplasma, it's called the mycoplasma. अब एक बात और है कि माइकोप्लाज्मा की अपने खुद की कुछ क्वालिटीज होती हैं। पूछ लेगा आपसे, ये क्वालिटीज पूछ लेगा आपसे। कैसा देखेगा, क्या क्वालिटी कि विदाउट विदाउट ऑक्सीजन सर्वाइव कर लेगा, विदाउट ऑक्सीजन सर्वाइव कर लेगा। और दूसरा बात, without without cell wall, without cell wall भी क्या कर लेगा? सर्वाइव कर लेगा। क्या बात है, अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या है कि जब ऑक्सीजन की परसेंटेज बहुत कम रही होगी इस यूनिवर्स में, या मैं सीधा कहूं अर्थ के एटमॉस्फेयर में और अर्थ के वाटर में और अर्थ की रॉक्स में, तो उस कंडीशन में माइकोप्लाज्मा ने बड़े आसानी से अपने लाइफ को जिया होगा। उसके बाद देखें कि जो माइकोप्लाज्मा है, जो माइकोप्लाज्मा है उसका एक एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है? P P L O. जानते हैं आप लोग P P L O? P P L O मतलब pleuro pneumonia pneumonia like organism. P silent है, पी निमोनिया नहीं कहेंगे, तो this called the pneumonia. तो प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। अब याद रखें, यहां से भी इंपॉर्टेंट हो जाती है बात। क्या इंपॉर्टेंट हो जाती है कि पीपीएलओ अपने आप में पैथोजन है। क्या है? पैथोजन। पैथोजन कौन होते हैं? ऐसे एक ऑर्गेनिज्म, ऐसे समझें, एक ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म को क्या कर देगा? डिसीज पैदा कर देगा। एक ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म को अगर डिसीज पैदा कर दे तो उसे आप पैथोजन कहेंगे। बस में आ गया। तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? पीपीएलओ माइकोप्लाज्मा। बस में आ गया। अब देखें दूसरा बात क्या है, दूसरे में देखें मैंने कहा कि वर्ल्ड वाइज स्मॉलेस्ट सेल, तो यहां हम लोग देख लेंगे वर्ल्ड वाइज लार्जेस्ट सेल। क्या देख लेंगे? World wise largest cell. देखें वर्ल्ड वाइज क्या, लार्जेस्ट लार्जेस्ट सेल, पूरा का पूरा वर्ल्ड में सबसे बड़ा सेल कौन सा? नॉर्मली आप लोग जानते, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच एग। और ये कैसा होता है? यूनी सेल्यूलर होता है, मतलब सिंगल सेल वाला होगा। लेकिन पूछिए तो कुछ और चीज जा रही है, क्या इसका एरिया कितना है? क्या अजीब क्वेश्चन है। इसका एरिया होता है एल इंटू बी, तो इलेवन मल्टीप्लाई सेवन सेंटीमीटर। और ओवरऑल इसका वेट कितना है? ओवरऑल इसका वेट होता है कितना? लगभग टू केजी। अगर अप्रॉक्स है तो भी टू केजी और एग्जैक्ट है तो भी टू केजी, क्योंकि one point nine zero one point nine eight को हम लोग काउंट आउट नहीं करने वाले। बस में आ गया, तो ये ऑस्ट्रिच एग हो गया। अभी आपने वर्ल्ड वाइज की बात करी, अगर वर्ल्ड वाइज की मैं बात ना करके ह्यूमन की बॉडी की बात करूं तो क्या अब आपको मजा आ जाएगा। कैसे मजा आ जाएगा? कुछ चीजें ऐसी आपके सामने आने वाली हैं जो वाकई बड़ी इंटरेस्टिंग है, कभी सुना ही नहीं है। देखिए, smallest smallest cell in human body, human body में स्मॉलेस्ट सेल कौन सा है? देखेंगे कौन सा है? स्पर्म। क्या है? स्पर्म। स्पर्म स्पर्म की कुछ क्वालिटीज को जान लें। क्या क्वालिटीज होती है स्पर्म की? पहला बात, इसके पास न्यूक्लियस होता। दूसरा बात, इसके सरफेस पर, किसके सरफेस पर? स्पर्म के सरफेस पर आप देखेंगे कि एक पर्टिकुलर एंजाइम प्रेजेंट होता है। एक पर्टिकुलर एंजाइम क्या होगा? प्रेजेंट होगा। अब कौन सा होगा? उसे आप बोलते हैं एक्रो एक्रोसोम। ये एक्रोसोम एंजाइम है। अगर है तो क्या करेगा? क्या करेगा समझ लेंगे। इस एक्रोसोम का आप वर्क समझें। वर्क क्या होगा? इसका वर्क होता है जो ओवम होता है उसको पेनिट्रेट करेगा। क्या करेगा? पेनिट्रेट करेगा। डायग्राम से समझ लें। मान लीजिए क्या है, ओवम है, और मान लीजिए ये आपके पास क्या है, स्पर्म है। तो बेचारा चलकर आया और चलकर आकर इसका न्यूक्लियस और इसका न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाएगा। तो मान लीजिए ये आ गया, यहां तक पहुंच गया, लेकिन यहां तक आने के लिए उसको यहां से यहां तक ट्रेवल करना पड़ेगा ना, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसको इसकी वॉल को पेनिट्रेट करना पड़ेगा। पेनिट्रेट मतलब उसको क्रॉस करना पड़ेगा। पास में आगे आगे देखिए, अब देखिएगा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो क्वेश्चन पूछे गए, इसलिए मेरा फर्ज है कि मैं आपको बताऊं कैसा समझेंगे कि जो स्पर्म है, स्पर्म के अंदर पर्टिकुलर कार्बोहाइड्रेट कौन सी प्रेजेंट होती है? फ्रक्टोज। फ्रक्टोज। और फ्रक्टोज कौन है? Fructose is a sweetest carbohydrate, ठीक है, स्वीटेस्ट कार्बोहाइड्रेट फ्रक्टोज पास में आ गया। और देखिए कहां प्रेजेंट करेंगे इसे? हनी, हनी और और फ्रूट्स में, और फ्रूट्स में, मतलब जो फ्रूट्स पक जाते हैं और हनी, इनके अंदर क्या होगा, आपको फ्रक्टोज मिलेगा। दूसरा बात देखें, इसमें पर्टिकुलर एलिमेंट कौन सा मिलता है? एलिमेंट कौन सा मिलेगा? कैल्शियम आयन। कौन सा मिलेगा? कैल्शियम आयन मिलेगा। और इसका नेचर कैसा है? एल्कालाइन, एल्कालाइन। सोचा भी नहीं कि ऐसे क्वेश्चन हमारे सामने आएंगे, लेकिन आगे तो क्या करें, पढ़ाना पड़ेगा। अब देखें इतना समझ में आ गया, एक बार ओवरव्यू देख ले। स्मॉलेस्ट सेल कौन सा है? Human body. Human body में कौन स्मॉलेस्ट में आपका स्पर्म है। स्पर्म सेंटर में न्यूक्लियस होता और इसके पीछे इसकी टेल होगी, फ्लैजेला होता। उसके बाद देखेंगे इसके सरफेस पर आपको दिखेगा कि पर्टिकुलर कोई एंजाइम प्रेजेंट होता है। ये एंजाइम क्या करेगा, इसका नाम पहले देखें एक्रोसोम। इसका वर्क होता है ओवम को पेनिट्रेट करना। डायग्राम से समझ में आ रहा है कि पर्टिकुलर कोई जो स्पर्म है वो ओवम को क्या कर गया, पेनिट्रेट कर गया। पेनिट्रेट करने से उसको फ्यूज कर गया। क्या कर गया, उसको फ्यूज कर गया, उसको फ्यूज कर गया। फ्यूज करेगा तो फिर जाइगोट बनाएगा, वो बात की बात है। अब देखें स्पर्म की कुछ क्वालिटीज हैं। क्या? कार्बोहाइड्रेट कौन सा? फ्रक्टोज। तो फ्रक्टोज को जान लें। फ्रक्टोज क्या है? स्वीटेस्ट कार्बोहाइड्रेट है पूरा का पूरा आपके वर्ल्ड में। दूसरा, ये प्रेजेंट कहाँ होता है? हनी में। और इसका इसका जो बेसिकली फ्रूट में भी मिलेगा। और इसका एलिमेंट कौन सा? Calcium ion, very important question. उसके बाद नेचर, नेचर क्या है? अल्कलाइन है। अब देखें लार्जेस्ट, अब देखें largest cell in human, human के बॉडी में लार्जेस्ट सेल कौन सा है? देखिए जरा, largest cell in human body, ठीक, देखिए कौन है, कौन होगा? नर्व सेल। नर्व सेल कई नाम से हम लोग इसे जान लेते हैं। कैसा? मैं कहूं आपका ब्रेन है, मैं कहूं आपका ब्रेन है, तो ब्रेन की यूनिट कौन है? ब्रेन की यूनिट कौन होती है आपकी?
नर्व। लोग बागी इसे न्यूरॉन भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूरॉन भी कहते हैं। तो आपको याद रखना है, या तो आप नर्व सेल कह दें या आप न्यूरॉन कह दें। तो एक नंबर का आपका क्वेश्चन भी हो गया कि यूनिट क्या होती है ब्रेन की, तो न्यूरॉन होता है। बस में आ गया। अब देखें इसको, अगर आप देखेंगे इसकी लेंथ, इसकी लेंथ कितना होता है? नब्बे सेंटीमीटर से वन मीटर तक की इसकी लेंथ होता है, ठीक है। अच्छा, अगर क्वेश्चन आ गया सर नब्बे पर लगाऊं कि वन पर, तो याद रखें आप वन पर लगाओगे। किस पर लगाओगे? वन पर लगाओगे। इसकी मैक्सिमम, इसकी maximum percentage present in in human body, human body में कहां सबसे ज्यादा परसेंटेज इसकी प्रेजेंट है, तो कहां है? Spinal, spinal cord, spinal cord. बस में आ गया। अब एक चीज मैं आपको बता दूं, ये चीज आपको भविष्य में कोई बताए या ना बताए, क्यों लोगों को भ्रम बहुत है। कैसा इल्यूजन समझ लीजिए, से मान लीजिए आपका ब्रेन है, नॉर्मली ब्रेन का जो वेट होता है कितना होता है? तीन सौ पचास, कितना? तीन सौ पचास, मतलब तेरह थर्टीन फिफ्टी, थर्टीन फिफ्टी इसका जो है वेट होगा आपके ब्रेन का। लेकिन आपके ब्रेन का नब्बे परसेंट वर्क कौन करेगा? स्पाइनल, स्पाइनल कॉर्ड करेगी, और बाकी का टेन परसेंट वर्क कौन करेगा? आपका ब्रेन करेगा। तो हम लोग सोचते हैं कि हमारा दिमाग कितना परसेंट, लोग कहते हैं कि दो परसेंट चल रहा है, लेकिन याद रखें जो वो दो परसेंट है वो इसका दो परसेंट है। हम लोग सोचते हैं पूरा का वो दो परसेंट है। तो अगर आप इसका टेन परसेंट चला पाए, इसका टेन परसेंट कितना होगा? वन परसेंट। तो अगर आप इसके अकॉर्डिंग वन परसेंट चला पाए, टू परसेंट चला पाए, थ्री परसेंट चला पाए, तो आप एल्बर्ट आइंस्टाइन हो जाओगे। उसका कितना था? दस परसेंट था। हमारे स्वामी विवेकानंद का कितना था? टेन परसेंट था। दूसरी बात, जितने भी आपको सडन केस में काम करने होते हैं तो ब्रेन काम कर लेता है, ब्रेन की आदत है कैसा, लेजीनेस में रहने की। बस में आ गया। अब देखिए अपने टॉपिक वापस आते हैं, तो इस चीज को बड़ा याद रखें आप। जो आपके पास नर्व है, नर्व में क्या मिलेगा आपको? नर्व में पर्टिकुलर एक एलिमेंट मिलता है। एलिमेंट कौन सा? Sodium ion. कौन सा? Sodium ion. बस में आ गया। अब देखें जो आपके पास नर्व सेल है उसमें जॉइंट, जॉइंट, जॉइंट को हम लोग थोड़ा डायग्राम से देख लें, ये हटा दें, जॉइंट को डायग्राम से देख लें तो आपको क्लियर आ जाएगा। देखिए कैसे, मान लीजिए मैंने कहा बॉडी में लार्जेस्ट सेल, आपने कहा कि नर्व सेल, आपने कहा नर्व सेल, तो नर्व सेल को देखें। मान लीजिए मैं इसे रफली एक डायग्राम बना दूं, तो हमारी जो बॉडी में ये जो नर्व सेल है वो कैसा है, ऐसा। तो नीचे आप देखेंगे एक और इस तरीके से जॉइंट होगा। बस में आ गया। एक यहां एक समझने वाला बात क्या है, क्या समझने वाला बात है, ऊपर से जब नीचे जाओगे तो यहां पर सोडियम आयन वर्क करेगा, और इसका क्या वर्क है, इसका वर्क होता है मैसेज को पास करना, मैसेज को पास करना, या आप क्या बोलते हैं एक्शन, टेंथ में पढ़ा था ना, एक्शन एंड रिएक्शन। गांधी वाला हिसाब नहीं है कि एक पे मारे तो दूसरा भी आगे कर दो, तो ये आपको रिएक्शन करना पड़ेगा। बात समझ में आती। दूसरा देखें, आप देख रहे हैं कि एक नर्व सेल दूसरा नर्व सेल से ही जुड़ी हुई है, तो पूरा इसका एक चैम्बर होता है, पूरा एक जॉइंट प्रोसेस की चेन है। तो इस जॉइंट को आप क्या बोलते हैं, this called is synapse. इसे क्या बोलेंगे आप, साइनेप्स। पूछा गया है इसका जॉइंट किससे, साइनेप्स। और आप देखेंगे इसके ऊपर क्या है, माइलिन। कौन, माइलिन नाम की क्या होती है, लेयर होती है। और इस लेयर का प्रॉपर वर्क क्या है, आप समझे, प्रॉपर वर्क क्या है इसका, कि ये सोडियम आयन की मैसेज पास करने की जो स्पीड है, क्या है, स्पीड है, उसे क्या कर देगी, इंक्रीज कर देगी। क्या कर देगी, इंक्रीज कर देगी। आप इस चीज को याद रखें, माइलिन का केवल एक ही काम होता है कि मैसेज की स्पीड को कम से कम टेन टाइम कर दे। तो आपसे अगर पूछ लिया कितने टाइम, तो देखिए टेन टाइम, दस गुना कर देगी। अब देखिए ये जो जॉइंट है, इस जॉइंट को आप क्या कहते हैं, इसका होता, इसे बोलते हैं आप neuro transmitter. Neuro transmitter, neuro transmitter अपने आप में एक मैट्रिक्स है। मैट्रिक्स समझते हैं, जिसको नहीं पता इसे समझ लेगा। This is called a liquid, this is called a liquid. अब इस लिक्विड में आप देखेंगे पूछा गया है कि कौन सा एलिमेंट आपको मिलता है, कौन सा मिलेगा, कैल्शियम आयन। दस में आगे तो एक छोटा सा ओवरव्यू मैंने सेल के बारे में आप लोगों को दिया। I hope आपको ये भी अच्छा लगा होगा। तो मेरा नेक्स्ट टॉपिक पर फिर दोबारा मैं आपसे मिलूंगा। Thank you so much.